नमस्कार, the legal Indian के इस एपिसोड में आपका फिर से स्वागत है। दोस्तों, आज हम एक नया लीगल टॉपिक पे बात करेंगे जो कि रिसेंट जजमेंट है माननीय Punjab and Haryana high court का। और इस पार्टिकुलर जजमेंट में ये कहा गया है कि consent given during prior sexual acts would not extend to future occasions, Punjab and Haryana high court. मतलब ये हुआ कि जब हम बात करते हैं कंसेंट का, जब हम बात करते हैं कि म्यूचुअली यदि ए और बी डिसाइड किया है कि वो शारीरिक संबंध बनाएंगे, उस सिचुएशन में दोनों का कंसेंट जरूरी है और खास करके लड़की का कंसेंट बहुत जरूरी माना जाता है। अब क्वेश्चन ये उठा कोर्ट ऑफ LAW में कि यदि ए और बी LIVE-IN-RELATIONSHIP में रह रहे हैं, उस सिचुएशन में यदि पहले कंसेंट दे दिया गया है for a particular sexual act करने के लिए, तो क्या हर बार कंसेंट लेना जरूरी होगा? क्वेश्चन ये है LAW का। तो जो हस्बैंड है वो ये क्लेम कर रहे हैं कि भाई हम दोनों तो साथ रह रहे हैं, LIVE-IN-RELATIONSHIP में रह रहे हैं, as a husband and wife रह रहे हैं, क्योंकि LAW के नज़र में LIVE-IN-RELATIONSHIP में रहना एक क्राइम नहीं है यदि आप 18 साल से ऊपर के हैं। तो उस पार्टिकुलर सिचुएशन में ये लड़की से मेरी कुछ लड़ाई हो गई, कहा सुनी हो गई और अब मेरे ऊपर कई सारे मामलात इन्वोक कर दिए गए, including section 376 which talks about the offence of rape और उसका पनिशमेंट की बात करता है। तो हाईकोर्ट ने कहा कि नहीं, ऐसा नहीं होगा। यदि पहले आपने कंसेंट ले रखा है, इसका यह मतलब नहीं कि हर बार आप उसी कंसेंट में काम चला लो। इसको दूसरे तरीके से यदि हम बात करें तो कोर्ट ने यह कहा कि यदि कंसेंट दी है लड़की तो उस टाइम के लिए दी होगी। It is not perpetual in nature, it is not permanent in nature, permanent नहीं है। मतलब यह हुआ कि हर बार जितनी बार आप सेक्सुअल रिलेशन बनाएंगे उतनी बार आपको अलग से कंसेंट भी लेना पड़ेगा। ऐसा नहीं कि एक महीने कंसेंट दी थी जी, अब उसी कंसेंट के बिहाफ पे एक महीने बाद हम चाहते हैं कि सेक्सुअल इंटरकोर्स करें और हम कहें कि अच्छा एक महीने पहले लिया तो था, अब लेने की क्या जरूरत है। नहीं, LAW ये मानेगी कि आपको दोबारा कंसेंट लेना पड़ेगा। चलिए एक इंपॉर्टेंट पैराग्राफ जो माननीय Punjab and Haryana high court ने लिखा है उसको मैं आपके सामने पढ़ने का प्रयास करता हूं। इन्होंने कहा है कि it may be true that the law acknowledge live in relationship, but at the same time it has also to be borne in mind that the law also acknowledge women's right to have sexual relations. The crime of rape consists of committing a sexual act without consent or against the will of a person. फिर कहता है कि even on the assumption that if two persons previously had a consensual sexual relationship for any reason whatsoever, the consent of prior sexual acts will not extend to future occasions.
क्लियर कर दिया कि एक बार कंसेंट आपने ले लिया तो जिंदगी भर के लिए वो कंसेंट नहीं है। हर बार जब आप एक्ट करेंगे हर बार आपको कंसेंट लेना पड़ेगा। और यदि आप कंसेंट नहीं लेते हैं और लड़की कोर्ट जाती है, एफआईआर कराती है, आपके अगेंस्ट 376 आईपीसी को इन्वोक करती है, तो आप ये डिफेंस नहीं ले सकते कि भाई हम तो LIVE-IN-RELATIONSHIP में रह रहे थे, हम तो as a husband and wife so called रह रहे थे, तो कंसेंट तो पहले से था, तो अब ये ऐसा कर रही है। नहीं, हर बार अलग से कंसेंट लेना पड़ेगा। LAW का यही रिक्वायरमेंट। ये रिसेंट है, आज का ही है। आशा करते हैं कि इस पार्टिकुलर जानकारी से आपको ज़रूर कुछ ना कुछ नया सीखने को मिला होगा। यदि ऐसा है तो हमारे इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इसे वाइडली शेयर करें ताकि नवयुवक जिन्हें LAW की जानकारी नहीं है, क्योंकि LAW हर दिन बदलता है, एक आम आदमी के बस की बात नहीं है कि उन तमाम LAW के टेक्निकलिटीज़ को समझ पाए, लेकिन जो ज़रूरी है, जो इंपॉर्टेंट है, जो नवयुवक के लिए इंपॉर्टेंट है, उसे जानना ज़रूर चाहिए, क्योंकि आपको पता है कि ignorance of law is no excuse. आप ये नहीं कह सकते कोर्ट में कि जज साहब मुझे तो ये पता ही नहीं था कि ऐसा भी कुछ है, नहीं चलेगा। चलिए फिर से मिलते हैं किसी और दूसरे टॉपिक में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए। नमस्कार।